एक बार आपका स्वागत है। तो हमारे सामने पे यहाँ पे प्रश्न है कि meternikh yug kya hai, यानी हमें यह बताना है कि ये meternikh yug क्या होता है। देखिए यहाँ जो ये शब्द आप देख रहे हैं मेटरनिख, मेटरनिख एक व्यक्ति का नाम था। किसका नाम था? व्यक्ति का नाम था। और युग का मतलब होता है समय। कुछ वर्षों के समय को, कुछ वर्षों के टाइम को, वक्त को हम युग कहते हैं। तो meternikh yug मतलब मेटरनिख का युग, मेटरनिख का समय, मेटरनिख का काल क्या है, हमें इसी को बताना है। तो चलिए उत्तर में देखते हैं। देखिए यहाँ पे है 1815 ईस्वी से 1848 ईस्वी के बीच के समय को यूरोप में meternikh yug कहा जाता है। स्पष्ट और क्लियर भी है कि meternikh yug कब कहा जाता है, 1815 ईस्वी और 1848 ईस्वी के बीच में जितने भी वर्ष पड़ते हैं उन वर्षों को, उस समय को, उस युग को हम यूरोप में क्या कहेंगे, meternikh yug कहेंगे। अब आगे हमें ये समझना है कि 1815 ईस्वी से 1848 ईस्वी के बीच के युग को, बीच के समय को हम meternikh yug क्यों कहते हैं। तो चलिए आगे देखते हैं। क्योंकि 1815 ईस्वी में ऑस्ट्रिया के चांसलर मेटरनिख, मतलब ये जो मेटरनिख है इसके बारे में ये कहा गया है कि ये मेटरनिख ऑस्ट्रिया, किसका, ऑस्ट्रिया का चांसलर था। तो ये जो 1815 ईस्वी में ऑस्ट्रिया के चांसलर मेटरनिख द्वारा वियना कांग्रेस, वियना एक स्थान का नाम है, वहाँ पे जो कांग्रेस हुआ था, वहाँ पे जो सम्मेलन हुआ था, सम्मेलन को ही हम लोग कांग्रेस कहते हैं। सम्मेलन का मतलब ये हुआ कि बहुत सारा लोग जहाँ आकर के मिलते हैं, किसी विषय पर चर्चा करते हैं, बातचीत करते हैं, तो उसको सम्मेलन कहते हैं। और ये सम्मेलन कहाँ पे हुआ था, वियना में हुआ था। तो इसी सम्मेलन का नेतृत्व मतलब लीडरशिप करने के साथ meternikh yug का शुरुआत हुआ था। यानी meternikh yug का शुरुआत 1815 ईस्वी में हुआ था। ये इसलिए हुआ था क्योंकि ऑस्ट्रिया के जो चांसलर मेटरनिख था वे वियना कांग्रेस यानी सम्मेलन का नेतृत्व किया था। यानी 1815 ईस्वी में नेतृत्व किया था, तो इसी के साथ meternikh yug का शुरुआत हुआ था, प्रारंभ हुआ था, शुरू हुआ था।
अब आगे क्या कहा गया है और देखिए, और 1848 ईस्वी के क्रांति के बाद, यानी 1848 ईस्वी में, 1848 ईस्वी में एक क्रांति हुई थी। इस क्रांति के बाद meternikh yug का अंत हो गया था। यानी ये 1848 ईस्वी के क्रांति के बाद मेटरनिख का पतन हो गया था, उसका शक्ति समाप्त हो गया था, इसलिए इसके साथ ही meternikh yug का अंत हो गया था। तो शॉर्ट में फिर एक बार समझ लीजिए कि 1815 ईस्वी में मेटरनिख जो है वीनिया, वियना कांग्रेस सम्मेलन का नेतृत्व किया था, तो इसके साथ मेटरनिख, meternikh yug का शुरुआत हुआ था। और 1848 ईस्वी की जो क्रांति है उसके बाद meternikh yug का अंत हो गया था। तो मैं उम्मीद करता हूं कि वीडियो आपको समझ में आया होगा। इस तरह का और भी वीडियोस को देखने के लिए आप हमारे चैनल के Playlist में जाकर के देख सकते हैं। धन्यवाद।